अब खैर, उसने स्पोर्ट्स प्लेयर बनने का सपना देखा फिर से।
हम्म हम्म। लिखा अच्छा लौंडे ने।
और
यूज़ हेडफोन। ओके।
अबे ऑन स्पॉट भाई, तेरे को पता है मेहनत करने वालों की ना कभी हार नहीं होती, जानते हो तो फिर बीच में ही हार मान के क्यों छोड़ देते हो?
हाँ हाँ। हार नहीं होती। ओके। हाँ हाँ।
एक
हाँ हाँ। खड़े खड़े मूतने से कभी धार नहीं होती, ये उसका पूरा था। तुम लोग अधूरा बोलते हो हमेशा। Thanks me letter.
कहानी सुनाऊं बोरिंग सी। एक छोटे से शहर में एक गरीब लड़का हुआ करता था।
हाँ हाँ।
अरे नहीं यार, इस भागती दौड़ती चूहों की रेस में किसी की जिंदगी के बारे में जानने के लिए हमारे पास टाइम ही कहाँ है।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
तो सीधा मुद्दे की बात।
हम्म हम्म।
हाँ, जिंदगी ने जब कुछ नहीं दिया तब उसे ही कुछ करना था।
हम्म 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 हम्म
अठारह साल तक माँ बाप ने पाल के बड़ा किया, अब साले को esports प्लेयर बनना था तो उठा लिया फोन, शुरू कर दिया फंडा।
ठीक है।
सारे दोस्त नूब कह के चिढ़ाते तो उठा लिया डंडा।
हम्म हम्म।
लेकिन लोगों के नजरों
एक और बात, एक और बात, जब भी कोई बंदा free fire खेलता है तो वो सिर्फ esports प्लेयर बनने के लिए नहीं खेलता है। मैं तुम्हें बता दूं, कुछ लोगों ने, बहुत सारे लोग ऐसे थे जिन लोगों ने free fire को फन के लिए खेला था, ठीक है, लेकिन अब वो esports प्लेयर बन चुके हैं। स्टार्टिंग इंसान एक प्लेयर के रूप में करता है, बाद में वो esports प्लेयर बनता है। करेक्शन।
में महाशय ने तो गलत फैसला लिया। एक गलती सपना देखा, दूसरा औकात से ऊपर का देख लिया।
हम्म हम्म।
अब जब मकसद मिला
हाँ यार, सपना मत देखो यार, सपना मत देखो, करीना देखो, कैटरीना देखो, शिल्पा देखो, शेट्टी देखो, ऐसा देखो, करे सपना मत देखो, सपना अपना नहीं, सोनम और सपना दोनों मत देखो, दोनों बेवफा हैं, समझ रहे हो? सोनम सपना, हाँ। इस बात को नोट करके लिख लो कहीं पे, यूपीएससी के एग्जाम में आ सकता है ये। आगे।
कुछ कर दिखाने का, लोगों को भी मिला उसे गिराने का। भाई ये क्या कर रहा है, छोड़ना यार इस पागलपन को, ये सब बेकार की चीजें हैं, काबू में रख अपने मन को।
हम्म हम्म। हाँ हाँ। ठीक है भाई, मेरे को ऐसा लग रहा है, मेरे को ऐसा लग रहा है किसी एमएलएम वाले की स्पीच सुन रहा हूँ मैं, राम कसम झूठ नहीं बोल रहा हूँ, ऐसे ऐसे स्पीच देते हैं वो।
लेकिन साना था वो बंदा, पता
तुझे कुछ करना है तो नौ बजे आ जाना, यहीं पर, यहीं पर टिकट लेकर आना, तेरी जिंदगी बदल जाएगी नौ बजे, ऐसे ही बोलते हैं वो।
था करेंगे लोग डंडा, जब भूखा ही मर रहा हूँ क्यों ना जारी रखूं अपना धंधा।
हाँ हाँ।
हाँ वैसे कभी पैसे नहीं मिल रहे तो पहले लेंगे अच्छे अच्छे टीम से पंगा, फिर बनाने लग गया अपना टीम।
ठीक है। हाँ हाँ। हम्म हम्म।
बहुत कोशिश किया, बहुत मेहनत किया, एक साल तक रजिस्ट्रेशन पर रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन पर रजिस्ट्रेशन, बेझिझक होकर टूर्नामेंट खेलता गया वो, पर एक भी टूर्नामेंट जीत ना पाया।
हाँ हाँ। हम्म। हाँ हाँ। हाँ हाँ।
पहली बार बड़े पैशन में बड़े रिस्क होते हैं, ये कहकर खुद को समझा दिया, लेकिन अपने ही माइंड में फेल होने का डर बैठा लिया।
बिल्कुल।
फिर जब नियति ने उसकी मेहनत देखी, उसको सफल बनाने की सोची, लेकिन पहले एक परीक्षा लूं, देखे क्या करता है मन का मोजी।
हाँ हाँ। हम्म हम्म।
तो एक सवेरे गजब हो गया, मोबाइल गिर के फोन का स्क्रीन टूट गया और सब खो गया।
हाँ हाँ।
एक ही दिन में टीम ही टूट गई। मतलब लोगों ने सच कहा था भाई, दिमाग में जो डर था उसने भी अपनी औकात दिखाई।
हाँ हाँ।
हाँ भाई ये फिजूल का काम है, हमने गलत रास्ता चुना।
हाँ हाँ।
दिल ने बहुत समझाया लेकिन नहीं सुना। तो जो एक परीक्षा में पास होकर बन सकता था स्टार, सही मौके पर साले ने घेर दी हथियार।
हाँ हाँ।
उसको लगा कि वो बहुत बड़ा पाप कर दिया, अपनी परिवार को साफ कह दिया, अपनी परंपरा को छोड़ दूंगा, पीढ़ियों से चले आ रहे रिवाज को तोड़ दूंगा।
हम्म हम्म। हम्म।
वो परंपरा थी गरीबी, चादर के अंदर पाँव छुपाने की।
हम्म हम्म।
हाहाकार मच गया भाई, छूट गए सब, ये तेरे बस का नहीं बोलकर रूठ गए सब। खैर उसने स्पोर्ट्स प्लेयर बनने का सपना देखा, फिर से बजट अपना देखा, बजट के नाम पे मिला वही मोबाइल और चेहरे पे आई एक प्यारी सी स्माइल।
हम्म हम्म। लिखा अच्छा लौंडे ने।
चहकता हुआ पहुंचा सबके बीच, उठा के कॉलर तेवर को खींच, बोला बनूंगा esports प्लेयर, पैशन फॉलो करूंगा, तुम बनो नौकर।
हम्म।
करी मेहनत, फिर से टीम बनाई, खुश था अब तो छा जाऊंगा, अपना लक्ष्य बहुत जल्दी पा जाऊंगा।
हम्म।
बनी टीम, हुई प्रैक्टिस, बनी स्ट्रेटेजीज, विथ एनालिसिस सब रेडी हुआ और आई टूर्नामेंट की बारी।
हम्म। हम्म हम्म।
गेम प्ले ऐसा था, जनता हिल जाएगी सारी और हर मैच में बुया होने लगनी थी और उसकी बड़ी सी इनकम आने लगनी थी।
हम्म हम्म।
मैचेस पे मैचेस खेलता गया, लेकिन फिर से वही चीज, किसी भी मैच में बुया नहीं हो पा रहा था।
ठीक है।
किसी में क्लैश लैंडिंग हो रहा था, किसी में कोऑर्डिनेशन नहीं बन पा रहा था।
हम्म हम्म।
एक दिन बीता, एक हफ्ता बीता और फिर एक महीना, पर कुछ हाथ नहीं आ रहा था।
हाँ हाँ।
खुद को समझाया, फिर से कोशिश करना शुरू किया, फिर से टीम को समझाया, फिर से बनाई नई स्ट्रैटेजीज, छोड़ा अनलिमिटेड कस्टम्स, पर फिर से नेगेटिविटी के इमोशंस।
हम्म हम्म। <clears throat> हम्म हम्म
कुछ नहीं हुआ भाई।
हम्म हम्म।
अब की बार फिर लगी चोट। टूर्नामेंट पे टूर्नामेंट खेलता गया और बार
लेकिन एक बात है यार, मेरे को <clears throat> मैंने 80% कस्टम जो अभी फुल मैप खेलते हैं ना लौंडे, जो अभी सक्सेसफुल प्लेयर है, उनसे मैंने पूछा ना भाई कि तुम्हारा क्या ओपिनियन अनलिमिटेड कस्टम को लेके, तो उनका यही कहना होता है कि जितने भी यूथ नहीं free fire के, ये सब चूतिया बन रहे हैं अनलिमिटेड कस्टमों में। अनलिमिटेड कस्टम में सिर्फ तुम चूतिया बन रहे हो। अगर तुम अनलिमिटेड कस्टम खेल रहे हो और तुम बहुत अच्छे से खेल पा रहे हो, तो तुमको फुल मैप में आना चाहिए भाई। क्यों? क्योंकि तुम एक बहुत अच्छे प्लेयर बन चुके हो। अनलिमिटेड खेलने वाला बंदा इतना इतना अच्छा प्लेयर बन जाता है ना कि अगर वो फुल मैप खेलेगा ना एक दो महीना, भाई खतरनाक गांड तोड़ देगा सबकी वजह से, ऐसा बन जाता है वो। लेकिन ये कि लोग फिर अनलिमिटेड में स्टिक हो जाके रह जाते हैं कि अब हम आगे नहीं बढ़ेंगे, अनलिमिटेड ही हमारे लिए सब कुछ है। तो वो वो मेंटेलिटी एकदम चूतिया वाली मानता हूँ मैं, एकदम चूतिया वाली, जो सिर्फ एक होता है ना गधा जो बस बा- बो, बोझ उठाए घूमता रहता है कि नहीं यार मैं सिर्फ बोझ उठाऊंगा घूमता रहूंगा घूमता रहूंगा, बस वैसे ही है। उसके आगे कुछ नहीं सोच सकते कि ये लोग यार मैं ये कर सकता हूँ वो कर सकता हूँ, इतना आगे नहीं सोचेंगे ये लोग। नहीं समझोगे तुम अभी, तुमको उसके लिए समय लगेगा। इसका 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 दोष है वो। हाँ।
बार मिलती रही चोट, दिल टूट गया, सब छूट गया। लोग ताने मारने लगे, उसे औकात दिखाने लगे।
हम्म हम्म।
हाँ भाई स्पोर्ट्स प्लेयर कितनी कमाई है, अरे हटो हटो भाई, भाई की नई टीम आई है, हम्म, बड़ा बनेगा स्पोर्ट्स प्लेयर।
हाँ हाँ। हम्म हम्म। <clears throat>
रोया चीखा, अकेला रहने लगा, ताने फेलुअर दर्द सहने लगा।
हाँ हाँ। हम्म हम्म।
मन किया क्विट कर दूं, फिर से वही करूं जो सब करते हैं, अलग करने से डरते हैं।
हम्म
अपना आईडी ओपन किया, आज उसने फैसला किया खत्म कर दूंगा, दोबारा नहीं करूंगा।
हम्म हम्म। हम्म हम्म,
उठाया मोबाइल, आईडी ओपन किया और आईडी बैन करवाने की सोची। तभी उसके अंदर से एक आवाज आई, बस हो गया खत्म जुनून, ठंडा पड़ गया खून, ऐसे बनेगा स्पोर्ट्स प्लेयर, ऐसे जाएगा ऊपर, ऐसे बनेगा इंडिया नंबर वन रशर।
हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म।
ऐसे हजारों बंदे हर दिन सोचते हैं और कुछ नहीं कर पाते हैं।
हम्म हम्म
किसी को याद भी नहीं रहेगी तेरी, किसी को आवाज भी नहीं आएगी तेरी, ऐसे गुमनामी में जाएगा, ऐसे तू मर जाएगा।
हम्म
आईडी बैन करवाना है ना, गेम अनइंस्टॉल करना है ना, कुछ दिन बात करना, अभी मेरी बात मान, फिर से कोशिश कर, रुक मत, करता जा, खुद को बेहतर करता जा, ईगो से नहीं, जज्बात से नहीं, यूनिक होकर और दिमाग से काम कर, सीखता जा, अलग कर, स्ट्रैटेजीज बदल, सीख लग कर, गिरा हुआ वो फिर से उठा, लंगड़ा करी सही पर फिर से चला, टूर्नामेंट खेलता गया, सब कुछ नया सा किया, वक्त बीता, लोगों का फ्यूज उड़ा, उसकी टीम का नाम बढ़ा और एक दिन उसकी टीम एक बड़े से ऑफिशियल टूर्नामेंट के चैंपियन बन गई।
हम्म हम्म। ओके। हम्म हम्म। मोटिवेशन वीडियो। हम्म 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 हम्म
तूफान की तरह सपोर्टर्स बढ़ने लगे, उसके गेम प्ले को लोग स्टेटस पर लगाने लगे, टूर्नामेंट्स खेलती गई, जीत पे जीत होती गई और देखते ही देखते उसकी टीम को नंबर वन स्पोर्ट्स टीम का टैग मिल गया।
हम्म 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 हम्म
हर एक जानकार उसको इंस्पिरेशन बताने लगा, उसे देखकर हजारों बंदों ने सपना देखा, आज उसकी टीम एक पॉपुलर ब्रांड बन गया है, उसका नाम पॉपुलर टैग बन गया है।
हम्म हम्म हम्म।
जब फेल हो रहा था तब वो गेम प्ले को और भी ज्यादा इम्प्रूव कर रहा था, उसके दिमाग में स्ट्रेटजीज का झंडा गाड़ रहा था। घोल कर पिया उसने पूरा सिस्टम को और बदल दिया उसने सक्सेस के सिस्टम को। गिरोगे, टूटोगे, मजाक बनोगे, लेकिन हारोगे नहीं जब तक नहीं रुकोगे। बदलाव करते रहो, गहरी सांस भरते रहो, एक दिन तुम्हारी भी टीम चलेगी। अच्छा सॉरी हाँ, मैं बताना भूल गया, ये जो कहानी मैंने सुनाई इसको फ्यूचर में सुनाना, एक सक्सेसफुल esports प्लेयर बन के अपनी जर्नी बताना।
बढ़िया भाई। There is no shortcut only hard work bro.